नमस्कार दोस्तों, मैं abhaytewatia और मैं आज आपको 1600 meter भागने का बिल्कुल सही तरीका बताने वाला हूं। चाहे अग्निवीर के बालक हों, चाहे महाराष्ट्र पुलिस के हों, जिसमें भी 1600 meter की आपकी रनिंग हो, आप ये तरीका अपना लेना, आपको बहुत टाइम गिर जाएगा। और सही तरीका ये, ठीक है। मैंने भी भर्ती ट्राई करा था और मैंने फिजिकल मारा था बीमारी में, और बीमारी में मैं चेक करके आया था कि भाई फिजिकल कैसे होता है, ताकि आप सबको मैं करा सकूँ, वरना डॉक्टर ने तो मना कर दिया था कि भाई बाहर भी नहीं जाना, ठीक है। बस आप सबके लिए मैं चेक करने गया था कि वहाँ पे फिजिकल कैसे होते हैं। अब स्पेशली आप सबको ऐसी ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ, अगर आप वहाँ गलती कर गए तो आप पे फिजिकल नहीं लगने वाला। वहाँ अचानक कब क्या हो जाता है पता नहीं लगता, और वो अचानक कब क्या होता है वो सब मैं आज बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। सबसे पहली बात, हमने ट्रैक बना दिया एक आपको लिए 400 meter का। आपके यहाँ रोड पे रनिंग होती हो या ग्राउंड में होती हो, जहाँ तक है लगभग 99% ग्राउंड में होती है 1600 meter की। तो अगर आपकी ग्राउंड में होती है, हमेशा ध्यान रखना स्टार्टिंग में हमेशा आपकी सबसे पहले एंट्री होगी, हमारी यहाँ से एंट्री होगी, यहाँ से हो या यहाँ से हो, हमारी सबसे पहली बात एंट्री होगी। एंट्री में आपकी हाइट नापी जाएगी, हाइट नापने के बाद आपके डॉक्यूमेंट्स में सारे वेरिफिकेशन होने के बाद, सब कुछ होने के बाद आपका फिजिकल के लिए आप जाओगे। फिजिकल जाने के बाद आपकी जब यहाँ पे आप एंट्री लोगे, जब आपका एक ग्रुप ऑलरेडी रनिंग कर रहा होगा, जब उसकी रनिंग हो जाएगी, जब वो यहाँ पे जाएगा, उसके हम बाद में बात करेंगे, आपके ऊपर लेके चलते हैं। आप जैसे ही एंट्री करोगे, एंट्री होने के बाद दो ही जगह से सिर्फ रनिंग होगी, सिर्फ दो जगह से, या तो यहां से या यहां से। कारण क्यों? क्योंकि कर्व है। अगर यहां से रनिंग होगी तो भीड़ एकदम भागते भागते बहुत बच्चे गिर जाएंगे, तो इसलिए हमेशा या यहां से स्टार्ट होगी या यहां से स्टार्ट होगी, और लगभग 90% यहां से स्टार्ट होती है, यहां से। तो एक चीज का ध्यान रखना, अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो यहां से ही प्रैक्टिस करो, कर्व से रनिंग स्टार्ट मत करो, इससे भी आपको फर्क पड़ेगा। दूसरी चीज, एंट्री होने के बाद 80%, अब तो नहीं होता, पहले होता था, 80% क्या करेंगे कि आपको उल्टा घुमा देंगे, इस साइड मुंह कर देंगे, जिससे आप कंफ्यूज हो जाओगे कि किस साइड भगना है। ये मत समझना कि इस साइड भगना है। तो अगर आपको उल्टा घुमा देते हैं तो आप ये समझ जाना कि भाई वो इस साइड भगाएंगे। ध्यान रखना, रनिंग हमेशा इस साइड होगी, इस तरीके से रनिंग होगी, कभी भी इस तरीके से रनिंग नहीं होगी, कभी भी नहीं होगी, 100% चांस है। अब दूसरी बात, स्टार्ट मान लो आपने यहाँ से स्टार्ट करने के लिए बोल दिया, पहले फौजी आपको कंफ्यूज करेंगे, बोलेंगे बैठ जाओ, आराम से बैठ जाओ, शांति से बैठ जाओ। आपको राउंड भी बताऊंगा इसमें कि 400 meter के राउंड कैसे मारने, कितने मिनट के मारने, सब कुछ बताऊंगा, पहले ध्यान से सुनो। अब मान लो आपकी यहाँ से स्टार्टिंग होगी, तो सबसे पहले फौजी आपको कंफ्यूज करेंगे कि भाई आ, आप अच्छे से करना, वो करना, और अचानक कहेंगे रेडी और गो, और आपको पहले बैठने की पोजीशन में बोल देंगे, तो वहां आलती पालती मत बैठ मार के बैठ जाना, फौजी पे ध्यान मत देना इतना, बस रेडी और गो पे ध्यान देना, ठीक है, वो जरूरी है। कभी कभार आपको ज्ञान लेने की जरूरत नहीं पड़ती, कभी कभार ध्यान रखना, अगर आप ज्ञान लेने बैठ जाओगे तो आप पे राउंड नहीं लगेंगे, वो एकदम रेडी और गो बोल देंगे और आप बैठे ही रह जाओगे यहाँ पे। तो बैठना नहीं है, थोड़ा सा ऐसे बैठना, उकड़ू बैठ जाना, जिससे कि आप एकदम भग सको। और ध्यान रखना यहाँ पे गिरने के चांसेस होते हैं। तो स्टार्टिंग में जो यहाँ ये लाइन है, इधर, बिल्कुल यहाँ पे नहीं रहना। यहाँ पे रहोगे तो सबसे ज्यादा गिरने के चांसेस यहाँ होते हैं, या तो मिड में या इधर एंडिंग में। यहाँ रहना स्टार्टिंग में। कारण बताऊंगा क्यों। जब यहाँ से स्टार्ट होगी सब क्या करेंगे, भगदड़ में इस लाइन में घुसने की कोशिश करेंगे। ये सबसे बड़ी गलती है। इस लाइन में घुसोगे तो गिरने के चांसेस सबसे ज्यादा बढ़ जाएंगे। इधर कम रहेंगे, इधर चांस कम रहेंगे। आपको क्या करना है, स्टार्टिंग थोड़ी सी उठा के, जैसे मान लो आपने रेस स्टार्ट कर दिया, फौजी ने बोल दिया गो, आपको स्टार्टिंग उठा लेनी है। स्टार्टिंग उठाने के बाद यहाँ पे आके इस कर्व पे आके सीधा हो जाना है, इस लाइन में आ जाना है, ना कि है ही से भगना है। यहाँ से भगोगे तो दिक्कत बन जाएगी, ध्यान रखना। अब बात करते हैं राउंड की। राउंड आपको कैसे भागना है, आपका टाइम चाहे छह मिनट आता हो चाहे पांच मिनट आता हो, थोड़ा समझ लो अच्छे तरीके से, अपने हिसाब से टाइम आगे पीछे कर लेना। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, हमेशा पहला राउंड बढ़िया आना चाहिए। पहला राउंड बढ़िया नहीं आएगा तो नहीं लगेगी आप पे भर्ती, क्योंकि पहला राउंड ही एक ऐसा राउंड है जिसमें अगर आप बैच को पकड़ के चलते हो, बैच स्टार्टिंग में ही भग के चलेगा। अगर बैच को पकड़ के चलोगे तो आपकी रनिंग का चांस और ज्यादा हो जाएगा, फिजिकल लगने का चांस और ज्यादा बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि बैच में हम रनिंग करते हैं तो ऐसा पकड़ के चलना पड़ता है। जब पचास बच्चों के बीच में आप भगोगे ना तो आप रुकने का चांस ही नहीं बनता। क्यों? क्योंकि रुकोगे पता है गिरेगा बेटा तू भग ले, तो वो, वो चीज हमें नहीं करनी। तो हम क्या करेंगे, पहले बैच में ही लग के चलेंगे स्टार्टिंग में ही। तो हम यहाँ से जब भगेंगे तो हमारा वहाँ पे आ जाओगे। तो पहला राउंड तो मैंने आपको बता रहा हूँ, पहले राउंड आपका एक दस का टिकना ही चाहिए, नहीं टिकेगा तो ये लगा लो बात नहीं बनने वाली। एक दस एक पंद्रह का राउंड टिकना ही चाहिए। वो बात अलग है कि आपका टाइम ज़्यादा आता है जब थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा ले सकते हो, पर आपका टाइम ठीक ठाक आता है तो आपको एक दस राउंड का टिकना ही पड़ेगा, जिससे आप बैच के साथ भिड़ के चल सको। और टाइम का छोड़ो यहाँ पे तो टाइम का पता भी नहीं लगेगा, तो आपको बैच के साथ ही चलना है, टाइम अभी छोड़ो आप, ठीक है। जब आप यहाँ भगोगे ना, ध्यान रखना एक चीज का, किसी को ये देखो यूट्यूब पे कोई नहीं बताएगा ये चीजें, यूट्यूब पे सिर्फ ये बोलते हैं भाई भाग लो भाग लो। मैं एक चीज बताता हूँ, यहाँ से और ये जो कर्व है, ये जो हाफ कर्व है ना, ये दोनों, इन कर्व पे ना कभी भी किसी को काटने की कोशिश मत करना। कोशिश करोगे काटने का मतलब उसको पीछे छोड़ने की कोशिश मत करना, कोशिश करोगे तो आपका मीटर बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये कर्व पे जैसे ही आप उसको बाहर से हल्का सा काटोगे ना तो वहां आपका पांच मीटर आराम से बढ़ जाएगा। तो आपको मीटर नहीं बढ़ाना, ध्यान रखना। जिसको भी काटना ना, जिसको भी आपको पीछे छोड़ना है, कहां से छोड़ना है, ये स्ट्रेट लाइन से, सिर्फ स्ट्रेट लाइन से पीछे छोड़ना है, सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना। अगर यहां आपने गलती कर गया ना, गलती कर दी तो प्रॉब्लम आ जाएगी, ध्यान रखना, वहां आपका मीटर बढ़ जाएगा। अगर आपका मीटर बढ़ाना है, आपकी रनिंग अच्छी है, मीटर बढ़ाना है तो आप कर सकते हो। अब सुनो मेरी बात, पहला राउंड आपका एक दस का टिकेगा ही टिकेगा, ठीक है। पहला राउंड कितने का टिकेगा, एक दस का। दूसरा राउंड कितना टिकना चाहिए, एक पंद्रह बीस तक, एक पंद्रह बीस तक टिकना ही चाहिए, ये आपको पता भी नहीं लगेगा कब टिक जाएगा। पहला राउंड हमेशा नाक से सांस लेना, नाक से ही छोड़ना, बहुत अच्छा तरीका है, सांस बहुत कम फूलेगी। और दूसरी चीज, बॉडी को टाइट मत करना, बॉडी को टाइट कर दी प्रॉब्लम हो जाएगी। जोर नहीं लगाना पहले राउंड में, सिर्फ बॉडी को स्मूथ चलाना है एक दस की पावर से, ठीक है। बैच के साथ भिड़ के चलना है। पहला राउंड आपका टिकेगा एक दस का, यहाँ पे आपका काउंट होगा जहां से स्टार्ट होगी। दूसरा राउंड टिकेगा एक पंद्रह या एक बीस का। तीसरा राउंड मीडियम से आएगा, सबका मीडियम आता है। तीसरा राउंड आपको सिर्फ बैच के साथ भिड़ के चलना है, आपको सिर्फ पंद्रह से बीस बच्चे पकड़ के ही चलने हैं। अगर नहीं पकड़ के पाओगे तो लास्ट में आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर बन जाएगा, तो आपको वो नहीं बनाना, प्रेशर बन जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी लास्ट में। तो स्टार्टिंग से ही बच्चों को पकड़ के चलना है अगर आपको फिजिकल क्वालिफाई करना, वहाँ टाइम को ही नहीं देखेगा। अगर आपके यहाँ टाइम फिक्स है कि इतने टाइम माना है वो अलग बात है, पर बहुत जगह ऐसा होता है जहाँ पे टाइम फिक्स नहीं होता, जैसे army की होगी, अग्निवीर हो गई, इनमें टाइम फिक्स नहीं होता। तो आपको क्या करना है, पहला राउंड उनके साथ ही, दूसरा राउंड भी उनके साथ ही, तीसरा राउंड उनका थोड़ा स्लो आएगा, सबका स्लो आता है। तीसरा राउंड यहां से जैसे ही स्टार्ट होगा, चौथा राउंड पहले से भी तेज आएगा, चौथा राउंड पहले से भी तेज आएगा। अगर आपका पहला राउंड एक दस का टिका है तो चौथा राउंड एक पांच का आएगा ही आएगा। बच्चे ऐसे जाएंगे सूटम साठ, यहां से ही स्टार्ट हो जाएंगे, वो यहीं से होंगे स्टार्ट, यहां से स्टार्ट होंगे। चौथा राउंड पूरा खींचते हुए यहाँ पे बच्चे काटने चालू हो जाते हैं, और यहाँ से जब आप यहाँ पहुंचोगे और बैच के बैच से ही जैसे आप अलग हुए, ध्यान रखना बैच से ही जैसे अलग हुए तो ये सोच लेना आपका फिजिकल बहुत ज्यादा खतरे में है, क्योंकि बैच जैसे ही अलग हो जाता है तो यहाँ पे रस्सा उठ जाता है। रस्सा कब उठता है, आपने देखा होगा किसी में से तीस पकड़े, किसी में पंद्रह पकड़े, क्यों? क्योंकि वहां पे बैच बिखर जाता है। मान लो दस जने बिल्कुल इकट्ठे होकर भाग रहे हैं और दूसरे बैच में पच्चीस इकट्ठे होकर भाग रहे हैं, तो इकट्ठों को ही तो पकड़ेंगे, अलग हो जाएंगे तो नहीं पकड़ेंगे। तो अगर आप अलग हो गए इनसे तो वहां प्रॉब्लम आ जाएगी, आखिरी तक जोर लगा लेना मेरे भाई, ठीक है। तो अब क्या करना है, यहां से जैसे ही आपको पकड़ेंगे, रस्सा उठने के बाद या तो यहीं पे आपका जो है एक्सीलेंट और गुड का जो है कॉलम होगा, यहाँ पे नहीं होता तो बहुत जगह यहाँ पे होता है। तो एक्सीलेंट के इधर बैठेंगे, गुड के इधर बैठेंगे, ठीक है। और एक्सीलेंट के जो बैच होते हैं, जो हैंड हैंड बैंड पहनाते हैं वो अलग होता है, गुड का अलग होता है। फिर उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट देने के बाद जब ये यहाँ से चले जाएंगे, जिनका फिजिकल नहीं हुआ, जब यहाँ से चले जाएंगे, जब इनको उठा के पुलअप्स वगैरह, लॉन्ग जंप, हाइट वगैरह के लिए ले जाते हैं, मात्र मात्र दस मिनट मिलेंगे यहाँ पे रेस्ट के लिए, सिर्फ दस मिनट। तो एक चीज का ध्यान रखना, साथ में कुछ ना कुछ जरूर रखना, कुछ ऐसी चीज जो आपको एनर्जी दे, ग्लूकोज हो गया, इलेक्ट्रोल हो गया, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें। तो इस पे आप ध्यान देना कि जैसे ही आप यहाँ पे हो आ जाओ तो थोड़ा सा आप एनर्जी के लिए उसे यूज कर लो, जैसे बनाना हो गया, जिससे आपके पुलअप्स वगैरह अच्छे से मार सको।
पुलअप्स पे आप आओगे, पुलअप्स मारोगे, उसके बाद आपका फिजिकल क्लियर होगा। देन अगले दिन या किसी का मेडिकल लेट भी होता है, उसके बाद मेडिकल वगैरह होगा। ये है पूरा शेड्यूल 1600 meter का। मेरे ख्याल से यूट्यूब पे सिर्फ बस ये बोलेंगे कि भाई इतने मिनट में राउंड मारना है, भाई बंदे की कैपेसिटी नहीं है उतने मिनट के राउंड मारने, तो कैसे मारेगा। एक चीज़ का ध्यान रखना, दोबारा बता रहा हूँ, कर पे किसी को मत काटना, गलती कर जाओगे, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही है, उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छी तरीके से समझे होंगे। कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, और वीडियो कैसी लगी वो भी जरूर बता देना। चैनल सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो में इतना ही है। जय हिंद, जय भारत।